Good morning student, once again today's topic is national income and related aggregates. बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है आज का, और सबसे पहले हम ये जानेंगे कि NATIONAL INCOME होती क्या है और उसके बाद हम पढ़ेंगे रिलेटेड AGGREGATES क्या है इसके अंदर। तो NATIONAL INCOME की हम बात जब भी करते हैं, जब NATIONAL INCOME की बात कर रहे हैं, नेशन की बात कर रहे हैं, तो हम पूरे इंडिया की बात कर रहे हैं, पूरे हिंदुस्तान की बात कर रहे हैं, पूरे भारत की बात कर रहे हैं, तो नेशनल की बात कर रहे हैं, यानी पूरे इंडिया की इनकम, पूरे अपने कंट्री की इनकम की बात कर रहे हैं, उसे कहते हैं हम NATIONAL INCOME एक जनरल वे में। अब डेफिनेशन में क्या है, it is the aggregate monetary value, it is the aggregate monetary value of all final goods and services produced in a country during a year. तो कुछ इसमें टर्म्स आ रहे हैं बहुत ज़्यादा, जिसपे हमें बहुत फोकस करने की ज़रूरत है और उनको जानने की ज़रूरत है कि ये चीज़ बता किसको चीज़ को रहा है। जैसे इसमें एक आ रहा है एग्रीगेट, तो एग्रीगेट का मतलब होता है ओवरऑल, यानी हम इंडिया के अंदर ओवरऑल गुड्स की बात कर रहे हैं कि पूरे इंडिया में कितना गुड्स का प्रोडक्शन हो रहा है, यानी production of goods and services, aggregate overall production. Monetary value, monetary मतलब मनी, पैसा, पैसे की वैल्यू, यानी हम किसी भी चीज को जो मेजर कर रहे हैं गुड्स का, जैसे मोबाइल है, कार है, चेयर है, वीट है, राइस है, शुगर केन है, लीटर में, केजी में, सेंटीमीटर में और आपके रुपीज में, जिस भी फॉर्म में हम मेजर कर रहे हैं, यानी हम उसको मेजर कर रहे हैं किसमें, मॉनेटरी वैल्यू में। हम केजी और उसमें लीटर में मेजर नहीं कर रहे, हम रुपीज में मेजर कर रहे हैं हर चीज को। जैसे फॉर एग्जाम्पल कार की वैल्यू 1 लाख है, 10 लाख है, 5 लाख है, मोबाइल की वैल्यू 20,000 है, वीट की वैल्यू जो है आपकी जो है 500 है, उन सब की केजी को से मतलब नहीं है, हमें लीटर से मतलब नहीं, हमें उनकी वैल्यू से मतलब है। तो मॉनेटरी वैल्यू देख रहे हैं हम of all final goods and services, जितने भी फाइनल गुड्स हैं, यानी हम इसमें कंसेप्ट की बात करें तो एक तो कंसेप्ट आया एग्रीगेट का, ठीक है, दूसरा आया मॉनेटरी का, ओके, तीसरा आया इसमें आपका फाइनल गुड्स का, और एक है ड्यूरिंग अ ईयर, ईयर का। ये एक चार कंसेप्ट इसमें आपको दिख रहे हैं डेफिनेशन में, कि जिसपे ये डेफिनेशन पूरी तरीके से बेस्ड है। तो एग्रीगेट हम मान के चलते हैं overall, overall production of goods and services in a country. Monetary value money से रिलेटेड, कोई भी हम चीज मेजर करेंगे वो मनी की फॉर्म में मेजर कर रहे हैं, चाहे वो मोबाइल की वैल्यू हो, कार की वैल्यू हो, वीट की वैल्यू हो, राइस की वैल्यू हो, शुगर केन की वैल्यू हो, डजेंट मैटर वो केजी में है, लीटर में है, किसमें है, ठीक है। फिर फाइनल गुड्स, यानी जो गुड्स बन के तैयार हो गए, रेडी टू सेल, मार्केट में सेल होने के लिए एकदम रेडी है, उन्हें कंज्यूमर डायरेक्ट परचेज करना चाह रहा है या उसको डायरेक्ट परचेज कर सकता है। ईयर एक साल, यानी ड्यूरेशन ऑफ 1 ईयर। अब इसी कब से कब तक होता है, from first April to thirty first March, ठीक है।
एक साल, इसको हम फाइनेंशियल ईयर भी बोलते हैं, फिस्कल ईयर भी बोल सकते हैं। तो ये डेफिनेशन में कुछ कंसेप्ट हैं जिसको हमें पता होना चाहिए कि ये डेफिनेशन क्या कह रही है। अगर हम सिंपल वे में बात करें तो ये डेफिनेशन ये कह रही है कि एक NATIONAL INCOME में जितने भी वैल्यू है फाइनल गुड्स की, वैल्यू ऑफ फाइनल गुड्स की ओवरऑल वैल्यू वो काउंट हो रही है पूरे इंडिया की, कॉल्ड एज NATIONAL INCOME, उसको हम NATIONAL INCOME कह रहे हैं। अच्छा, इसमें थोड़े से कंसेप्ट और हैं, मैं और इसमें बता दूं आपको, दो तीन चीजें हैं। एक तो हमने ये बता ही दिया, इसके अलावा इसमें एक कंसेप्ट है फ्लो कंसेप्ट, जो हम इससे पहले टॉपिक में डिस्कस कर चुके थे कि फ्लो और स्टॉक, यानी स्टॉक एंड फ्लो क्या चीज होती है। स्टॉक को जब भी हम मेजर करते थे तो हम एक पर्टिकुलर पॉइंट ऑफ टाइम पे, यानी स्पेसिफिक पीरियड ऑफ टाइम पे हम मेजर करते थे। दो चीजें थी स्टॉक में, स्टॉक और एक फ्लो कंसेप्ट था। तो फ्लो को जब भी हम मेजर करेंगे वो हम करेंगे over a period of time, over a period of time, over a period of time, या कह सकते हैं हम ड्यूरिंग, जैसे यहां पे आ रहा है ड्यूरिंग अ ईयर, और इसको हम मेजर करेंगे स्पेसिफिक पीरियड ऑफ टाइम, यानी स्पेसिफिक पॉइंट ऑफ टाइम, एक खास वक्त पर, एक खास जगह पर, और ये पूरे साल भर। तो जो NATIONAL INCOME है वो हमारा फ्लो कंसेप्ट है। क्या कंसेप्ट है? NATIONAL INCOME फ्लो कंसेप्ट है। तो ये हमें चीजें याद रहेंगी। ओके, अब आते हैं AGGREGATES के ऊपर, ठीक है। तो स्टॉक एंड फ्लो को आप अच्छे से देख लीजिएगा, मैंने वीडियो भी बना रखी है इसमें कि फ्लो कंसेप्ट क्या है, स्टॉक कंसेप्ट क्या है। अब हम पढ़ते हैं इसमें नेक्स्ट टॉपिक, इसी के आगे लेते हैं AGGREGATES के ऊपर। और ये टॉपिक जो है बहुत ही इंपॉर्टेंट है और उसको समझना है बहुत अच्छे से, कायदे से समझना है, सुनना है, और मेरी वीडियो जो है एंड तक देखिए ताकि आपको समझ सक, पूरी समझ में आए कंसेप्ट, ठीक है। Now move to the AGGREGATES। Aggregate, यहाँ बात हो रही है एग्रीगेट। तो एग्रीगेट जो है इसमें जो कितनी तरह के एग्रीगेट होते हैं वो होते हैं आठ तरीके के, एट तरीके के इसमें AGGREGATES। तो हमें एक चीज याद रखनी है कितने तरह के एग्रीगेट हैं, एट तरीके के। तो हम पहले स्टार्ट करते हैं किस तरीके से वो एट निकलेंगे। तो पहले हम किस पे वो डिपेंडेंट है, पहला है इसमें ग्रॉस, तो हम ग्रॉस की बात करते हैं, और जब भी हम ग्रॉस की बात करेंगे तो हम नेट की बात करेंगे, ठीक है। अब हम बात करें ग्रॉस क्या चीज है, नेट क्या चीज है। तो पहली चीज तो ग्रॉस मतलब होता है ओवरऑल, नेट क्या है कि जितनी भी हमारा जो सामान है, प्रोडक्ट, प्रोडक्शन है, जैसे हमने, अ, ग्रॉस इन्वेस्टमेंट की बात करी थी, नेट इन्वेस्टमेंट की बात करी थी, सेम ही पे उसी कंसेप्ट को लेते हैं कि ग्रॉस मतलब है ओवरऑल चीजें, और नेट क्या है जितना भी हमारी चीजें उसमें हमारा जो कॉस्ट जा रही है, डेप्रिसिएशन लग रहा है। अभी डेप्रिसिएशन की बात करते हैं कि हमारी जो उसमें वैल्यू <clears throat> जो घट रही है, एग्जाम्पल के तौर पर मान, मान के चलते हैं कि मैं शोरूम से मैंने कार निकाली, फॉर एग्जाम्पल मैंने जो है <clears throat> ब्रेजा को शोरूम से परचेज किया जिसकी वैल्यू टेन लैक्स थी, ठीक है। अब टेन लैक्स जैसी वो मैंने शोरूम से निकाली, यानी जो शोरूम से मैंने परचेस करी, और उसके एक साल बाद उसकी वैल्यू घट के आठ लाख रुपए हो गई। तो एक तो ये कंडीशन हो गई कि उसकी वैल्यू अपने आप घट गई नॉर्मल वियर एंड टीयर के अंदर। तो किस वजह से घटी? वो डेप्रिसिएशन की वजह से घटी। कोई एक्सीडेंटल केस हो जाता तो और वैल्यू घट जाती है, यानी एक नॉर्मल हालात के अंदर किसी भी गुड्स की वैल्यू घटना, दैट इज कॉल्ड डेप्रिसिएशन. यानी दूसरा ग्रॉस का मतलब यहाँ और समझाते हैं हम आपको, कंसेप्ट को बिल्कुल क्लियर करते चलेंगे कि ग्रॉस मतलब हमारे पास दस मशीनें थी शुरुआत में, स्टार्टिंग ऑफ द ईयर हमारे पास टेन मशीनें थी, और इसमें से हम मान के चलें दो हमारे पास, दो मशीनें हमारे पास खराब हो गई। क्या है? दो मशीनें हमारे पास खराब हो गई। पहले हमारे पास दस मशीन थी और उसमें से दो मशीनें खराब हो गई। अब कितनी बची हमारे पास? एट मशीन बची। ठीक है, तो हमारे पास मशीनें कम हो गई। अब हमने चार और परचेज कर ली, प्लस फोर कर दिए इसमें, तो हमारे पास टोटल हो गई ट्वेल्व। अगर हम देखें तो हमने ओवरऑल एडिशन कितना किया, हमने सिर्फ दो मशीन का एडिशन किया, क्योंकि शुरुआत की साल में हमारे पास दस मशीनें थी और शुरुआत के एंड में हमारे पास बारह मशीनें थी, समझ गए। तो हमने परचेज करी चार, लेकिन एडिशन हमने दो का किया। तो ओवरऑल जो ग्रॉस हुआ, जो ग्रॉस हमने एडिशन किया वो हुआ हमारा फोर का, और जब नेट की हम बात करेंगे तो हमारा हुआ टू का, समझ रहे हैं। तो रिप्लेसमेंट जो कॉस्ट लगी, जो उसकी, जो हमने खरीदी परचेस करी, वो हमने माइनस कर दी। तो ग्रॉस और नेट का यहाँ पर एक तो ये डिफरेंस है। अब इस कंसेप्ट को और आगे चलते हैं लेके। अब यहाँ पे ऐसे बना लेते हैं, चार्ट बना लेते हैं ग्रॉस और नेट, ठीक है। अब हम ग्रॉस से अगर हमें नेट में जाना है, ऐसे समझिए, और नेट से हमें ग्रॉस में जाना है, ठीक है। ग्रॉस से नेट में जाना है तो हम माइनस करेंगे डेप्रिसिएशन, ठीक है, डेप्रिसिएशन को माइनस करेंगे। और हमें नेट से ग्रॉस में जाना है तो हम करेंगे प्लस डेप्रिसिएशन, ठीक है। एक कंसेप्ट ये हो गया, ठीक। यानी जब भी हम ग्रॉस की बात करें, ओवरऑल की बात करें, नेट की बात करेंगे, तो उसमें से हम डेप्रिसिएशन को माइनस कर देंगे। अब दूसरा हमारा कंसेप्ट इसके अंदर आता है डोमेस्टिक का और नेशनल का, ठीक है। इसको मैं मिटा देता हूं ताकि आपको भूले ना, ठीक है। दूसरा इसमें कंसेप्ट है हमारा डोमेस्टिक और नेशनल, ठीक है, डोमेस्टिक और नेशनल। डोमेस्टिक का जब हम बात कर रहे हैं तो हमारे इंडिया के अंदर की बात कर रहे हैं, डोमेस्टिक है, इंडिया के अंदर गुड्स बन रहे हैं, जितने भी पॉलिटिकल बाउंड्रीज है, हमारा जो एरिया है इंडिया का, उसके अंदर जितना भी प्रोडक्शन हो रहा है वो डोमेस्टिक प्रोडक्शन है। और नेशनल मतलब बाहर की इनकम भी डोमेस्टिक में ऐड कर देंगे हम। फॉर एग्जाम्पल हमारी कोई टाटा की कंपनी बाहर काम कर रही है, अमेरिका काम कर रही है, इंग्लैंड काम कर रही है, और उससे जो इनकम हो रही है वो हमारी नेशनल में काउंट हो जाएगी, यानी डोमेस्टिक में हम नेशनल इनकम काउंट कर देंगे। तो इसमें एक कंसेप्ट आता है डोमेस्टिक में भी और इसके अंदर जब हम डोमेस्टिक से नेशनल की तरफ जाएंगे, यानी डोमेस्टिक इनकम से नेशनल की तरफ जाएंगे, तो इसमें हम एनएफआई को प्लस कर देंगे। ये फुल फॉर्म बताता हूं मैं इसको। और नेशनल से डोमेस्टिक की तरफ जाएंगे तो हम माइनस कर देंगे एनएफआई को। एनएफआई की फुल फॉर्म है net factor income from abroad. क्या किसे कहते हैं? Net factor income from abroad. इसका एक फॉर्मूला है निकालने का एनएफआईए का, फीफा माइनस फीटा। इसको नोट करते हुए चलिएगा आप लोग। Net factor income from abroad is equal to factor income from abroad minus factor income to abroad, यानी वो इनकम जो हमारे पास हमारे इंडिया से बाहर जा रही है। फॉर एग्जांपल जापान का कोई इंसान है जो हमारे इंडिया में काम कर रहा है, वो अपने घर पैसा भेज रहा है बाहर, ठीक है, और वो पैसा जो बाहर भेज रहा है तो वो माइनस हो जाएगा, और जो हमारे लोग बाहर काम कर रहे हैं, हमारी कंपनीज बाहर काम कर रही हैं, वो हमारे इंडिया में पैसा भेज रही हैं, तो उसमें से वो माइनस हो जाएगा, यानी फ्रॉम में से टू माइनस हो जाएगा। जो पैसा हमारे पास आ रहा है यानी इनफ्लो हो रहा है, और जो पैसा हमारे पास जा रहा है इंडिया से आउटफ्लो हो रहा है, वो माइनस हो जाएगा, तो हमारा एनएफआईए निकल के आ जाएगा। इसको अभी हम और न्यूमेरिकल करेंगे तो उसको और जानेंगे। फिर इसमें एक पहला कंसेप्ट के बाद दूसरा, तीसरे के बाद आता है प्रोडक्ट, और प्रोडक्ट सेम रहेगा। प्रोडक्ट में हमें कुछ नहीं करना, प्रोडक्ट को हमें छेड़ना नहीं है, प्रोडक्ट को एज it is रखना है, प्रोडक्ट में हमें कोई चेंजेस नहीं करना है। और लास्ट इसमें आता है मार्केट प्राइस, मार्केट प्राइस और फैक्टर कॉस्ट, ठीक है। इसको शॉर्ट फॉर्म में एमपीबी कहते हैं हम, और इसको हम एफसीबी कहते हैं, ठीक। मार्केट प्राइस क्या होती है? वो वैल्यू जो मार्केट में कोई गुड्स बिक रहा है, जिस वैल्यू पे बिक रहा है, उसको हम मार्केट प्राइस बोलते हैं। और उसमें आपने देखा होगा, चाहे हम कोल्ड ड्रिंक लेके आए, सोप लेके आए, या शैम्पू लेके आए, या टूथपेस्ट लेके आए, उसमें लिखा होता है इंक्लूडिंग ऑल टैक्सेस, यानी वो, वो जो प्राइस लिखे होते हैं वो मार्केट प्राइस के हिसाब से होते हैं। फैक्टर कॉस्ट मतलब जितना भी प्रोडक्शन हो रहा है और गुड्स की जो वैल्यू निकल के आ रही है, that is called factor cost, उसे हम फैक्टर कॉस्ट कहते हैं, ठीक है। अब इसको निकालेंगे कैसे? फैक्टर कॉस्ट यानी और एमपी से यानी मार्केट प्राइस से जब हम फैक्टर कॉस्ट पे जाएंगे, मार्केट प्राइस से जब हम फैक्टर कॉस्ट पे जाएंगे तो माइनस एनआईटी करेंगे, माइनस एनआईटी, ओके। और जब हम फैक्टर कॉस्ट से मार्केट प्राइस में जाएंगे तो प्लस एनआईटी करेंगे, ठीक। थोड़ा हौच पौच सा हो रहा है, थोड़ा सा मिटा लेते हैं हम इसको, ठीक है, ताकि आपके और समझने के लिए तरीके से आए। Market price, factor cost, ठीक है, एमपी से, यानी एमपी से हम फैक्टर कॉस्ट में जा रहे हैं, यानी मार्केट प्राइस से हमें फैक्टर कॉस्ट में जाना है तो माइनस एनआईटी, और हमें फैक्टर कॉस्ट से मार्केट प्राइस में जाना है तो प्लस एनआईटी। तो एक चीज याद रखेंगे। अब इसमें आप सोच रहे होंगे सर ये एनआईटी क्या होता है, तो एनआईटी में आपको क्लियर कर दूं, एनआईटी नेट इनडायरेक्ट टैक्सेस, ठीक है, नेट इनडायरेक्ट टैक्सेस, ठीक। और ये कैसे निकलेगा, इनडायरेक्ट टैक्सेस माइनस सब्सिडीज, ठीक है। अब इसमें दो वर्ड और जुड़ गए, वही इनडायरेक्ट टैक्सेस क्या होते हैं सर और सब्सिडीज क्या होती हैं। तो इनडायरेक्ट टैक्सेस को आप, अ, आज के कंसेप्ट के साथ जीएसटी बोलिए, उससे पहले वैट था। और सब्सिडीज क्या है, जो गवर्नमेंट हमें छूट देती है किसी भी चीज़ पर उसे सब्सिडीज कहते हैं। यानी जो पैसा गवर्नमेंट हमें एज ए, अ, प्रोड्यूसर को या किसानों को छूट देती है वो सब्सिडीज कहते हैं। तो एनआईटी निकालने के लिए क्या है, इनडायरेक्ट टैक्सेस माइनस सब्सिडीज, ठीक, यहाँ तक क्लियर है। अब उसके बाद हम बताते हैं कौन-कौन से इसके अंदर कंसेप्ट हैं जो एट, एट एग्रीगेट निकालते हैं हम, किस तरीके से एट एग्रीगेट्स को निकालते हैं, ठीक है। कैसे पता करेंगे कि eight aggregates. Okay, now come to the eight aggregates. अब हमने सबसे पहले लिखा था ग्रॉस, फिर लिखा था हमने नेट, फिर लिखा था हमने डोमेस्टिक, ठीक है, फिर लिखा था हमने नेशनल, ठीक है, फिर हमने लिखा था प्रोडक्ट, ओके, और प्रोडक्ट के बाद हमने लिखा था, बताइए, market price and factor cost. तो मार्केट प्राइस शॉर्ट फॉर्म में लिख लेते हैं एमपी और एफसी। ये कितने, एक दो तीन चार पाँच छह सात। अभी कहेंगे सर ये तो सेवन है, आप कैसे कह रहे हैं। देखिए ग्रॉस हम पहला वर्ड ले लेते हैं इसमें, ग्रॉस का जी, डोमेस्टिक का डी, फिर प्रोडक्ट का पी और एमपी का एम। ये हो गया एक वर्ड जीडीपी एमपी। ऐसे फिर दूसरा लेते हैं हम जीडीपी एफसी, ओके, डोमेस्टिक हो गया, एमपी एफसी हो गया। अब हम ग्रॉस का नेट लेते हैं, यानी G N P M P और फिर G N P F C, okay, ये हो गए चार। अब हम लेते हैं डोमेस्टिक का, यानी नेट का। अब यहां पे हम लेते हैं net, N D P, net domestic M P, net domestic F C. अब नेशनल आ जाए, एन एन एम पी और N N P F C. तो ये एग्रीगेट्स होते हैं, आठ तरह के एग्रीगेट होते हैं। तो ये हमारा छोटा सा कंसेप्ट था, इसको आप, अ, ज़रा समझ लें इसको और अच्छी तरीके से, जो समझ में ना आए बच्चे मुझसे पूछ लें, कमेंट्स करें और इसके बारे में थोड़ा सा पढ़ के हमसे पूछें। Thank you.